ओके, तो चलिए, अच्छा बैटरी ठीक है, तो बच्चों एक बार कमेंट करके बता दीजिए क्या हम सब लोग लाइव हो चुके हैं, फटाफट जल्दी बताइए, है ना, क्या बात है। तो एक बार जल्दी से थम्स अप करके बताइए क्या हम सब लोग लाइव हैं, आपको मेरी ऑडियो वीडियो क्लियर है, फटाफट जल्दी से बता दीजिए, फिर मैं आज की क्लास की शुरुआत करता हूं। ओके, हाँ हाँ, क्या बात है, फटाफट जल्दी से एक बार लाइव आ जाइए और बताइए आप सबको ऑडियो वीडियो क्लियर है। वो हटे हम्म, अभी नहीं, अभी हाँ हटे, वेरी गुड, ठीक है। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं ना। देखिए जैसा कि आप लोग को पता है कि बहुत जल्दी रेलवे की कोई ना कोई वैकेंसी की नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगी। अब वो वैकेंसी या तो alp technician, वैसे alp technician आरआरबी जेई हमेशा एक साथ आते रहे हैं, चाहे वो 2014 ले लो चाहे 2018 ले लो। बच्चों इस बार भी 2022 में भी ये दोनों वैकेंसी एक साथ निकलेगी। क्यों? क्योंकि उसका 2023 में, क्योंकि उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि 2024 में चुनाव है। अब मुद्दे की बात आती है alp technician और आरआरबी जेई की खास बात क्या है कि alp technician में बच्चों 20 क्वेश्चन Science के पूछे जाते हैं CBT-1 में, और जबकि अगर आरआरबी जेई की बात करते हैं तो इसमें 30 क्वेश्चन Science के पूछे जाएंगे CBT-1 में। यानी इन दोनों के CBT-1 को निकालने के लिए आपको Science बहुत जरूरी है। वैसे मैं आपको बता दूं एएलपी के ये जो 20 क्वेश्चन है, यानी एएलपी का CBT-1 जो है वो क्वालिफाइंग करना होता है, जबकि आरआरबी जेई का जो CBT-1 है बच्चों उसको क्वालिफाइंग के साथ साथ मेरिट भी डिसाइड करनी पड़ती है। बात समझे? तो हम लोग क्या करने वाले हैं कि अगले 30 दिनों तक, यानी मैं आपको 30 ऐसे सेट देने वाला हूं। कितने सेट? 30 सेट, जिसमें Science के NCERT बेस्ड क्वेश्चन मैं कवर करूंगा। इसका बेस क्या होने वाला है तो ध्यान रखना, इसका जो बेस होने वाला है बच्चों वो पूरी तरीके से ग्रुप डी 2022 में जो नया पैटर्न पूछा था रेलवे ने, ग्रुप डी 2022 में जो नया पैटर्न पूछा था रेलवे ने, यही इसका पूरा बेस होगा। इसके अलावा NCERT के जितने भी क्वेश्चन है मैं इस सीरीज में सॉल्व कराऊंगा। अब किस पर आधारित, यानी NCERT के जितने भी डायग्राम बेस्ड सवाल होते हैं, न्यू पैटर्न सवाल होते हैं, डायग्राम बेस्ड सवाल होते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड सवाल होते हैं, ऐसे जितने भी कॉन्सेप्ट होते हैं, यानी जितने भी टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, ये जो नया पैटर्न नया ट्रेंड चल रहा है जो टीसीएस इस समय पूछ रहा है, तो बच्चों इसी पैटर्न पे मैं आपको डेली 20 क्वेश्चन का सेट लाके दूंगा और ऐसा करते करते हम लोग 30 दिन तक इस सीरीज को खत्म करेंगे। बच्चों मैं बता दूं 30 दिन तक इस ये सीरीज चलेगी, टोटल 600 क्वेश्चन कवर हो जाएंगे और साइंस में कोई भी पोर्शन नहीं छूटेगा, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे बायोलॉजी हो। क्यों? क्योंकि अल्टीमेट आपको पहले CBT-1 निकालना है, फिर CBT-2। ओके, नहीं आशीष दास, हम भूले नहीं, है ना। चले तो एक बार जल्दी से पहले सब लोग सेशन को गुलशन कुमार बेसिक साइंस आप पहले उतना पढ़ लीजिए, अभी और भी आ जाएगा दोस्त, है ना। तो आज इसकी क्लास 1 है, स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन से। और उससे पहले मैं बता दूं, जो लोग भी नए हैं चैनल पर, वो लोग माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करके, माई पाठशाला का एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करके साइंस का ये कंप्लीट बैच भी ले सकते हैं। साइंस का कंप्लीट बैच जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब कुछ मिलेगा, 499 रहेगा, है ना। आपको बता दिया गया है क्या क्या क्वालिटी है, यानी इसका जो कंटेंट होगा वो बाईलैंग्वेज होगा, क्लास और क्वेश्चन पीडीएफ दोनों मिलेगी, डिटेल कंटेंट न्यूमेरिकल के साथ होगा। और हर, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे बायोलॉजी हो, उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मिलेंगे आपको। बात कर लेते हैं कि आपको ये बैच लेने में अगर कोई तकलीफ आती है तो मैं एक नंबर लिख देता हूं, 6393125760। आप इस नंबर पर कॉल करके बाद साइंस का ये कंप्लीट बैच ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 499 में। ओके, तो चलो फिर हम क्लास की शुरुआत करते हैं। ये लीजिए आज का पहला क्वेश्चन, और मैंने बताया कि इसमें जितने भी क्वेश्चन होंगे वो सारे के सारे नए पैटर्न बेस्ड होंगे, ध्यान से समझिएगा। इसमें केमिस्ट्री, बायोलॉजी और फिजिक्स हर तरह के क्वेश्चन मिलेंगे। प्रणाम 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 प्रणाम। <laughs> चलिए होली टबे, होली टबे, बिल्कुल गब्बर सिंह की स्टाइल में हम लोग वाली सीरीज को खत्म करने वाले हैं। निम्नलिखित में कौन सा युग्म समजाति है, समजाति है? बच्चों ये वाला सवाल ग्रुप डी 2022 में आया था। आप लोग की कंप्लेन रहती है कि मैं बोल देता हूं कि ये इस एग्जाम में आया, लिख के नहीं लेके आता, लेकिन मैं इस बार लिख के भी लेके आऊंगा कि ये एग्जाम किस परीक्षा में पूछा गया, ये क्वेश्चन किस परीक्षा में पूछा गया। बताइए, 2022 का सवाल है। तो बच्चों 2018 के सवाल नहीं सॉल्व कराऊंगा ग्रुप डी के। ग्रुप डी 2018 हो चुका है, 2022 और एएलपी 2018, आरआरबी जेई 2018, ऐसे हम लोग चले रहे। कौन सा समजाती श्रेणी का है? तो आप कहना सर देखो इसमें सीएचओ लगा है। बच्चों एक बात ध्यान रखना, ये जो सिंगल बॉन्ड सीएचओ होता है ये एक तरह का होता है एल्डिहाइड। ये क्या होता है? कहना ये होता है सर एल्डिहाइड। ओके, जबकि सिंगल बॉन्ड OH सर ये क्या होता है? तो कहना ये होता है सर एल्कोहल। इसे क्या बोलते हैं सर? एल्कोहल। ओके, जबकि सिंगल बॉन्ड COOH इसे बोलते हैं एसिड, ओइक एसिड बोलते हैं इसको, है ना, जैसे मेथेनोइक एसिड, प्रोपेनोइक एसिड। ओके, और अगर CO single bond single bond ऐसे लगा हुआ मिले सर इसे बोला जाता है कीटोन। क्या बोलते हैं? कीटोन। बताइए पहले इतने कार्यात्मक समूह आप सबको याद है नहीं याद है? थोड़ा कमेंट करके देखिए। ओके, अच्छा दिल नहीं लगता, ठीक है, मैं डेली क्लास जरूर बच्चों ये एल्डिहाइड है, ये अल्कोहल है, समझ आती नहीं है। ये अल्कोहल है, ये एसिड है, समझ आती नहीं है। ये अल्कोहल है और बच्चों देखो ये क्या है सर, ये भी एसिड है, समझ आती नहीं है। अब देखो ये सीओ और ये भी देखो सीओ है ना, दोनों कीटोन। तो अगर दोनों कीटोन है तो समजाति श्रेणी में ये नाम आ जाएगा, बताइए। ओके, अब समजाति श्रेणी में इनके नाम भी सुनिए। मैं आपको बता दूं, कीटोन, कीटोन का सबसे पहला समूह कब होता है सर? कीटोन का पहला समूह यही होता है, सबसे पहला ग्रुप, यानी सबसे पहला कह सकते हो जो ग्रुप होगा वो यही होगा C H three C O C H three. और बच्चों दूसरा क्या होगा सर? दूसरा होगा सी टू एच फाइव फिर सी ओ सी एच थ्री। आपको पता है एक खास बात, इसमें से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, कीटोन में, कीटोन में शुरुआत तीन कार्बन से होती है, एक, दो और तीन। कीटोन में तीन कार्बन से शुरुआत होती है, इसीलिए हमेशा इसकी शुरुआत प्रोपेनोन, प्रोपेनोन से होती है। सर इसको बोलते हैं प्रोपेनोन, ऊपर वाले को। अब एक, दो, तीन, चार, तो इसको क्या बोला जाएगा? इसे बोला जाएगा ब्यूटेनोन, ब्यूटेनोन। समझो बात को, प्रोपेनोन, ब्यूटेनोन। आपको पता है, आपको पता है कि कीटोन में मेथेनोन नाम का कुछ नहीं होता, इस बात को याद रखना। कई बार आपको कंफ्यूज किया जाएगा कि कीटोन समूह में मेथेनोन नाम का कुछ नहीं होता और कीटोन समूह में एथेनोन नाम का भी कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी, ना मेथेनोन होता है ना एथेनोन। शुरुआत तीन कार्बन से होती है, प्रोपेनोन मिलेगा, फिर आगे ब्यूटेनोन, इस तरीके से मिलेगा, ठीक है। तो पहले का आंसर ऑप्शन नंबर डी। अब देखो क्वेश्चन मैं आपको पहले बता दूं, बहुत अच्छे लेवल के मिलेंगे। अब या तो आप लोग जो है ना अच्छे लेवल की पढ़ाई कर लीजिए पहले से, और या फिर एग्जाम में ना ये कहने के लिए तैयार रहिए भैया कि सर इस बार तो मेरा नहीं हुआ, बताइए मैं क्या करूं। दो ऑप्शन है वो जो आपको सेट करना हो। जैसे कि ये वाला सवाल भी देखिए, ग्रुप डी 2022 का सवाल है, ऑप्टिक्स का सवाल है। चलिए लगाइए, ठीक है, बताइए। यह पाया गया है कि किसी प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण में कोई रंग घटक जितना अधिक मुड़ता है उस रंग के घटक का अपवर्तनांक उतना ही अधिक होता है। Mu B, mu I, mu G नीले, पीले और हरे प्रकाश का अपवर्तनांक है। तो बताइए सही संबंध क्या है। अब मैं आपको बताता हूं, देखो आपको पता है विबग्योर, बताइए विबग्योर का क्रम याद है कि नहीं याद है? अब आप लोगों को एक बार नहीं कई कई बार मैंने थ्योरी पढ़ाई है इसकी और कई कई बार बताया है। देखो देखो लाल, सर लाल की स्पीड ज्यादा होती है इसलिए तो दूर से दिखाई देता है मुझे। लाल की तरंगदैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है और लाल का अपवर्तनांक सबसे कम होता है मेरे बच्चा।
वायलेट, वायलेट की स्पीड कम होती है, वायलेट की तरंगदैर्ध्य कम होती है, और वायलेट की भैया अपवर्तनांक कैसा होता है, ज्यादा। यानी जब आप नीचे से ऊपर जा रहे हो तो अपवर्तनांक क्या हो रहा है सर, अपवर्तनांक बढ़ रहा है, क्योंकि यहां मैक्सिमम है, यहां मिनिमम है। चेक कीजिए, समझो बात को। तो क्या आंसर सही होना चाहिए सर? वायलेट की सबसे ज्यादा, इंडिगो ब्लू है ना, तो ब्लू की सबसे ज्यादा हो जाएगी, उससे कम ग्रीन, उससे कम ग्रीन और उससे कम येलो। आप देखो ना बी जी वाई देखा इधर, तो बी जी वाई, तो बी जी वाई आ गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि बी जी वाई ऊपर नीचे से ऊपर जाने पर बढ़ रहा है, तो B G Y, B G Y option number A के साथ जाएगा। ये भाई 2022 का सवाल है, चेक कीजिए। क्या बात है Virendra Kumar, yes very good very good. थोड़ा एक बार सेशन को दबा के पहले शेयर कीजिए, जल्दी से 100 प्लस हो जाए फटाफट। समझ में आ गया अगला क्वेश्चन। और आपको मैं बता दूं एक बात और, फोकस दूरी, एक और पॉइंट सुन लीजिए, यह भी पूछा जाता है तुम्हारे एग्जाम में। जिसका अपवर्तनांक कम होता है, जिसका अपवर्तनांक कम होता है उसकी फोकस दूरी ज्यादा होती है, जिसका अपवर्तनांक ज्यादा होता है सर उसकी फोकस दूरी कम होती है। तो कई बार तुमसे पूछा जाता है लाल हरे पीले नीले में फोकस दूरी बता दीजिए किसकी ज्यादा है, तो फोकस दूरी वाला टर्म भी मैंने लिख दिया, बताइए याद रहेगा ना। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, बताइए, अगर मैं पूछूं लाल और मैं आपसे पूछूं लाल नहीं, लाल नहीं, मैं आपसे पूछूं ग्रीन है ना, यानी हरा लिख लीजिए, मैं आपसे पूछूं हरा और पीला, जल्दी बताइए इन दोनों में से किसकी फोकस दूरी ज्यादा होगी। फटाफट मुझे सब लोग कमेंट करके बताएंगे, हरे और पीले में से किसकी फोकस दूरी सबसे ज्यादा होगी, बताओ, है ना। बस यानी सीरीज तीस, 30 दिन तक ये सीरीज चलेगी और 30 दिनों की ये सीरीज कंप्लीट कर लीजिए। विश्वास मानिए साइंस का सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो इस 30 दिनों में ट्राई गए क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट से बाहर चला जाए, देख लीजिए ना जाए, ठीक है। अब जल्दी से मुझे बताइए कि लाल, हरा और पीला इन दोनों में से किसकी फोकस दूरी ज्यादा होगी। तो फिर भी यहां पर ऐसे ही देखना है, देखो जब आप ऊपर से नीचे आ रहे हो, मिनिमम से मैक्सिमम की ओर आ रहे हो, ऊपर से नीचे आ रहे हो, तो फोकस दूरी क्या हो रही है, बढ़ रही है। ऊपर से नीचे आने पे बढ़ रही है बच्चों, ऊपर से नीचे आने पे बढ़ रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हरा सर ये रहा, देख लो ग्रीन, और येलो ये रहा, ये देखो ऊपर से नीचे आने पे बढ़ रही है, इसका मतलब येलो की फोकस दूरी ज्यादा होनी चाहिए और हरे की कम होनी चाहिए। देखो समझो ना, हाँ बिल्कुल, हाँ ठीक है। तो कॉन्सेप्ट पकड़ में आ रहा है ना, ऐसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा ना तुम्हें कसम है सॉल्व कर देना, ठीक है। चलिए ये वाला सवाल देखिए, ये भी तुम्हारा ग्रुप डी 2022 का सवाल है, बहुत धमाकेदार क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से लगाइए, आंसर दीजिए। इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन है, दो प्रतिरोध 10 ओम और 20 ओम समांतर जोड़े गए हैं, 6 वोल्ट की बैटरी है। मतलब ये हुआ कि एक रेजिस्टेंस सर ये रहा, दूसरा रेजिस्टेंस सर ये रहा, एक दूसरे के साथ कैसे जोड़े गए, समांतर जोड़े गए। और बताइए कितने वोल्ट की बैटरी है? सर 6 वोल्ट की बैटरी है। एकदम ध्यान से कायदे के साथ सुनना। सर ये 10 ओम का रेजिस्टेंस हो गया, सर ये 20 ओम का रेजिस्टेंस हो गया। बहुत ध्यान सुनिए। तो ए और बी में बहने वाली धारा, मतलब ए ऊपर वाले को बोला गया है बच्चों, बी नीचे वाले को बोला गया है बच्चों। और बताइए ए और बी में कितनी धारा बहेगी, अलग अलग तुमसे मान पूछे जा रहे हैं, बताओ। अरे भाई लगा पाओगे? है, है बताओ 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 जल्दी बताओ फटाफट, देखते हैं कितना। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा सर? सबसे पहले मुझे नेट रेजिस्टेंस निकालना पड़ेगा। क्या होता है नेट रेजिस्टेंस? कहना दोनों को समांतर किया गया है, यानी 10 इंटू बीस A R one R two बटे R one plus R two, R one R two बटे R one plus R two, तो 10 प्लस 20 यानी 30। बताइए तो फटाफट जल्दी से मुझे बताइए नेट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा। सर नेट रेजिस्टेंस आ जाएगा यहां पर बीस बटे तीन। सर ये नेट रेजिस्टेंस आ गया। नेट धारा कितनी बहेगी? नेट धारा हो जाएगी नेट वोल्टेज बटे नेट रेजिस्टेंस बीस बटे तीन। बताओ, और जैसे ही हम मैं बीस बटे तीन को यहां सॉल्व कराऊंगा तो दो से कैंसिल कर दीजिए नौ, यानी जीरो पॉइंट नाइन एम्पियर। तो बच्चों पॉइंट नाइन एम्पियर की धारा यहां से जाएगी। कितने एम्पियर की सर? पॉइंट नाइन एम्पियर की धारा यहां से जाएगी, पॉइंट नाइन एम्पियर की। बताओ इतनी बात सबको क्लियर? अच्छा पॉइंट नाइन की जाएगी तो पॉइंट नाइन ही इन दोनों में बटेगा, क्लियर है? तो जो पॉइंट नाइन इन दोनों में बटेगा तो भैया पॉइंट सिक्स और पॉइंट सिक्स कैसे उत्तर सही हो सकता है भाई? इन दोनों का योगफल तो वन पॉइंट टू हो जाएगा, पॉइंट टू और पॉइंट टू कैसे हो सकता है? गलत, ये दोनों तो टोटली गलत है, है ना। अब आप मुझे बताइए ए और डी में से कौन सा आंसर सही होना चाहिए? योगफल पॉइंट नाइन होना चाहिए ना। तो आप सीधा सीधा कहना दो में से एक उत्तर सही है। और आप ये देखो जहां पर कम रेजिस्टेंस है धारा वहां ज्यादा होगी, जहां पर कम रेजिस्टेंस है वहां पर धारा ज्यादा कर दो, दस ओम में धारा ज्यादा होगी। पहले ए बोला है तो दस ओम में ज्यादा धारा, दस ओम में धारा की वैल्यू ज्यादा, तो दस ओम में पॉइंट तीन थोड़ी ना हो सकता है सर, दस ओम में पॉइंट सिक्स होगा और बच्चों बीस ओम में पॉइंट थ्री। ये देखो ऑप्शन नंबर एक। ज्यादा सॉल्व करने की टेंशन मत लीजिए, मैं आपको ऐसे ऐसे तरीके बता दूंगा ना कि ये सब सवाल ना आप ऐसे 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 देखोगे ना आंसर लग जाएगा, विश्वास मानिए। अब बताओ हमने यहां क्या सॉल्व करा है? कुछ नहीं सॉल्व कराया देखा जाए तो, ठीक है। हाँ बिल्कुल सुभाष, मैंने भी यही तरीका लगाया। ये देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा, ये भी तुम्हारा ग्रुप डी 2022 में आया हुआ सवाल है, ध्यान से लगाना, एक सिंगल ऐसा पॉइंट नहीं होना चाहिए जो छूट जाए। Yes very good Sandhir, Rupam, Dilip Thakur, क्या बात है। यार क्वेश्चन का आंसर दीजिए।
ठीक है सर जी, एक सवाल पूछना था साइंस का, पूछे पूछे कोई दिक्कत नहीं दोस्त। ये देखिए यहां पर कंपाउंड का नाम लिखा है, मतलब फॉर्मूला लिखा है और यहां पर नाम लिखा है, है ना। आप मुझे बता सकते हैं कि इनमें से क्या नाम है, आंसर दीजिए, ठीक है। तो आप बताइए सी सिक्स एच सिक्स ये क्या होता है? कहना सी सिक्स एच सिक्स तो बेंजीन है, बचपन से जवानी तक पढ़ते चले आ रहे हैं, तो इसका आंसर बेंजीन के साथ जाएगा, पहले का बी हो गया। सी टू एच फोर, अगर थोड़ा गौर से देखिए, C H two double bond C H two, C two H four, ये तो सर एथिलीन होता है, ये तो सर एथिलीन होता है, डी सी एच ओ लग गया एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड का एक ही आंसर है सर ये सी। बी डी सी लाइन से होना चाहिए, बी डी सी, अरे भाई साहब बी डी सी, ये देखो लाइन से हो गया B D C, option number D इसका सही आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। समझो बात को, कितना प्यारा कितना खूबसूरत सवाल था, है मजा आया नहीं आया? चलिए ये वाला सवाल भी देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, रिडॉक्स अभिक्रिया, ऑक्सीकरण अवचयन, नहीं समझ में आता पढ़ लो कायदे के साथ, एक क्वेश्चन जरूर आएगा ऑक्सीकरण अपचयन का। ये वाला सवाल भी देखिए ग्रुप डी 2022 में आया हुआ सवाल है। अब बच्चों ये सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, सबसे ज्यादा बार क्वेश्चन ये वाली रिएक्शन से पूछा गया, पता है आपको, ठीक है। मैं एक बार रिएक्शन को पहले सामने लिख लेता हूं, आप लोग भी एक बार पढ़िए और पढ़ने के बाद मुझे बताइए कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। बहुत खतरनाक क्वेश्चन ये भी, और यही वाली रिएक्शन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सबसे ज्यादा कंफ्यूजन बच्चों को इसी में होता है। बताइए बोला क्या जा रहा है, अपक्रिया में क्या होता है? MnCl2 का MnO2 में अपचयन, MnO2 का MnCl2 में ऑक्सीकरण, Mn रिडॉक्स अभिक्रिया से नहीं गुजरता है, MnO2 का MnCl2 में अपचयन, ऐसे दुलिया उल्टे सीधे ऑप्शन है। ओके चलिए पांचवें का डी आंसर बता रहा है। चलिए सुनो, देखो एक चीज हमेशा ध्यान रखना, ये जो अभिकारक में MnO2 है और 4HCl है, HCl, इसी का ही ऑक्सीकरण होता है और इन्हीं का अपचयन होता है। यानी जो अभिकारक होते हैं उन्हीं का ही ऑक्सीकरण होगा, उन्हीं का अपचयन। तो इन्होंने जो पहली वाली लाइन लिखी है ना, MnCl2 का अपचयन, गलत है सर, MnCl2 का अपचयन थोड़ी ना हो रहा है, अपचयन और ऑक्सीकरण हमेशा अभिकारक का होता है, ठीक है। MnO2 ये सही हो सकता है, ये सही हो सकता है, Mn रिडॉक्स अभिक्रिया में भाग नहीं लेता भाई, क्या बात है, ये पूरी रिडॉक्स अभिक्रिया कैसे मैं बताता हूं। देखो आपको पता है ऑक्सीडाइजेशन नंबर निकाला करो, ऐसे केस में ऑक्सीडाइजेशन नंबर गलत हो जाएगा नहीं तो। देखो ऑक्सीजन को आपको पता है ऑक्सीडाइजेशन माइनस दो होती है, तो यहां मैं Mn की ऑक्सीडाइजेशन नंबर निकालू तो माइनस दो दूनी चार, इसका मतलब प्लस का चार होगी, समझो बात को। ओके, Mn की ऑक्सीडाइजेशन नंबर यहां प्लस चार। फिर आ जाइए उत्पाद में, आपको पता है कि Cl की ऑक्सीडाइजेशन नंबर माइनस वन, लेकिन माइन Cl2 है, Cl2 है और Cl2 की वजह से यहां पर ऑक्सीडाइजेशन नंबर Mn की प्लस दो, अरे होगी ना, तो Mn की ऑक्सीकरण नंबर MnO2 से MnCl2 में प्लस चार से प्लस दो हो गई। सर ऑक्सीकरण संख्या घट गई, और जब भी कभी कभी ऑक्सीकरण संख्या घटती है तो याद रखिएगा, बताइए उसका क्या होता है, अपचयन होता है। उसका क्या होगा, अपचयन। समझिए बात को। तो इसका मतलब पता है क्या है, MnO2 का MnCl2 में क्या हो रहा है सर? सर MnO2 का MnCl2 में हो रहा है अपचयन। या फिर सीधा समझो ऑक्सीजन बाहर निकल दिया, ऑक्सीजन निकल दिया, और ऑक्सीजन का निकलना क्या होता है, अपचयन होता है। तो MnO2 का MnCl2 में अपचयन, ये वाला उत्तर सही होगा, ऑप्शन नंबर डी। समझिए बात को, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, यहां पर क्या हुआ? तो कहना ये जो HCl आपने लिया ना सर, HCl, HCl से हाइड्रोजन बाहर निकल के क्लोरीन बना दिया, ये देखो, ठीक है। हाइड्रोजन का बाहर निकलना, देखो हाइड्रोजन का जुड़ना अपचयन, और हाइड्रोजन का बाहर निकलना ऑक्सीकरण, ऑक्सीडाइजेशन, ऑक्सीडेशन। बताओ तो आप ये मुझे बताइए किसका अपचयन हुआ, किसका ऑक्सीकरण हुआ, समझ में आया नहीं आया? मैं हिंदी में लिख देता हूं, मैं हिंदी में लिख देता हूं। यहां पर क्या हुआ, ऑक्सीकरण। कॉपी में लिखिएगा इस पॉइंट को एकदम हिंदी में प्यार से, एकदम शब्दों में। देखिए MnO2 का MnCl2 में अपचयन हुआ, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का HCl का Cl2 में ऑक्सीकरण हुआ। बताओ, ठीक है। हाँ अमित कुमार, थोड़ा एडमिशन तेज चल रहा है ना, इस समय नहीं हुआ, लेकिन एक दो, दो घंटे में सब कुछ सही हो जाएगा ना। थोड़ा सा भीड़ बहुत ज्यादा आ रही है एडमिशन की, इसी वजह से ऐसा है। ओके, यानी बात सबको क्लियर हो रही है, एक बार थम्स अप करके मुझे बता दीजिए। अब इसके बाद एक क्वेश्चन आता है कि बताइए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होता है बच्चों? और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए रिड्यूसिंग एजेंट कौन होता है। ये दो क्वेश्चन और पूछे जाते हैं। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, बता दिया जाए, हैं? तो बच्चों ध्यान रखना, जिसका अपचयन हुआ है यानी जिसका रिडक्शन हुआ है उसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। उल्टा है, जिसका रिडक्शन हुआ है उसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहेंगे, और जिसका ऑक्सीडेशन हुआ है सर उसे रिड्यूसिंग एजेंट कहेंगे। कॉपी में नोट डाउन करना, ध्यान रखना। तो रिडक्शन जिसका हुआ है उसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, MnO2 oxidising agent है, और जिसका देखो ऑक्सीडेशन हुआ है उसे रिड्यूसिंग एजेंट, यानी HCl तुम्हारा रिड्यूसिंग एजेंट है। बताओ, ओके, यानी रिएक्शन का स्क्रीनशॉट ले लेना बच्चों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो यानी क्वेश्चन देखिए फटाफट जल्दी बताइए।
हाँ क्या बात है, थोड़ा एक बार सेशन को लाइट वाइट करते रहिए दोस्त, और जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया एक बार दबा के पहले शेयर कीजिए। निम्नलिखित में कौन सी विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है, बताइए इनमें से कौन सी विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है? आपको पता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होती है? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का मतलब यह होता है अगर ए एक्स की क्रिया बी के साथ कराई जाए, ए एक्स की क्रिया बी के साथ कराई जाए और बच्चों ए बी बने और एक्स तुम्हारा विस्थापित हो जाए, सर इसी को बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। यही है तुम्हारी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ओके ठीक है, चलिए आंसर जल्दी से दीजिए, इनमें से कौन तुम्हारी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नहीं है, बताइए जल्दी से। तो कहना मुझे ऐसा जो आपने फॉर्म लिखा है ना सर, ये मुझे पहले वाले ऑप्शन में भी नजर आ रहा है, ठीक है ओके। मुझे ऐसा लगता है कि ब्राइटनेस थोड़ी सी ज्यादा है, सब लोग कमेंट करके बताओ हरा है कि नहीं। तो ये तीनों ऑप्शन में देखो विस्थापन अभिक्रिया है, क्योंकि इन सभी में देखिए कहीं ना कहीं डिस्प्लेसमेंट हुआ है। लेकिन हुआ क्या है, यहां जो AgBr है, टू AgBr ले लेना, ये टूट कर Ag और Br2 में कन्वर्ट हुआ है, पता है सर। इसे बोला जाता है, इसे बोला जाता है अपघटन रिएक्शन। तो ये कौन सी रिएक्शन है सर? ये है एक अपघटन रिएक्शन। तो कौन विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है? Option number B sir, B विस्थापन नहीं है, ये एक अपघटन है। बताइए बात सबको क्लियर है ना? चलो आगे बढ़ा जाए। ये लीजिए क्वेश्चन नंबर सातवां, बताइए अगला आंसर दीजिए फटाफट, बताइए क्या बात है। Very good very good, okay क्या बात है। थोड़ा एक बार दबा के पहले शेयर करो जल्दी से, हम लोग सौ प्लस हो जाए। कार्बन डाइऑक्साइड के एक अणु में ऑक्सीजन परमाणु द्वारा एक कार्बन परमाणु के साथ कितने इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है? मतलब कार्बन डाइऑक्साइड का एक अणु लीजिए, फिर ये देखिए ऑक्सीजन परमाणु द्वारा द्वारा ऑक्सीजन परमाणु द्वारा एक कार्बन परमाणु के साथ कितने इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है, सवाल ये है। फटाफट आंसर देते हैं, ठीक है चलो आगे बढ़ा जाए। तो आप मुझे बताइए कार्बन, सर कार्बन के बाह्य कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? कहना कार्बन के सर बाह्य कक्षा में होते हैं चार इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन। जबकि अगर बात ऑक्सीजन की करते हैं तो ऑक्सीजन की बाह्य कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सर ऑक्सीजन की बाह्य कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। और जब साझेदारी करने की बात आती है तो ये दोनों साझेदारी करते हैं, ये दोनों साझेदारी करते हैं और डबल बॉन्ड बनाने के साथ CO2 बना लेते हैं। अरे यही होता है, नहीं होता? लेकिन ध्यान से पहले क्वेश्चन को पढ़िए, क्योंकि ऑप्शन में तुम्हारा दो भी लिखा है और ऑप्शन में चार भी लिखा है। फिर से देखिए कार्बन डाइऑक्साइड के अणु में एक ऑक्सीजन परमाणु द्वारा कितने? एक। तो एक ऑक्सीजन का परमाणु बताओ कितने इलेक्ट्रॉन का साझा कर रहा है? सिर्फ एक ऑक्सीजन का परमाणु, कह देना एक ऑक्सीजन का परमाणु सिर्फ ये दो इलेक्ट्रॉनों का ही तो साझा कर रहा है। बताओ एक ऑक्सीजन का परमाणु सिर्फ और सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन का साझा कर रहा है, इसीलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, दो आंसर, ठीक है। और रेलवे ने भी इस बार यही सही किया है, अगर ये लिखा होता कि कार्बन और एक ऑक्सीजन के बीच कितने इलेक्ट्रॉनों का साझा हुआ तो चार। फिर अगर ये लिखा होता कि कार्बन और ऑक्सीजन के मध्य कितने इलेक्ट्रॉनों का साझा हुआ, टोटल कितने इलेक्ट्रॉनों का साझा हुआ, तो चार चार आठ, फिर आठ बताते, समझे ना? ओके, तो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाना चाहिए, दो के साथ जाना चाहिए। ये लीजिए, इसको पढ़िए और जल्दी बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। ये भी दोबारा देखिए, 2022 में सवाल पूछा गया है, ग्रुप डी 2022 में, क्वेश्चन नंबर आठवां। अरे समझ में आ रहा है सबको? एक बार थम्स अप करके बताइए, मजा आ रहा है? ओके बताओ, खमीर में किण्वन के दौरान पाइरुवेट इनमें से किसका उत्पाद बनाता है? सर इन्होंने खमीर की बात की है, इन्होंने खमीर की बात की है, इन्होंने ईस्ट की बात की है, समझो बात को आए। और ईस्ट में आपको पता है कि क्या पाया जाता है, कवक। ओके तो बताइए जल्दी से। हाँ मैं कर लूंगा बैकग्राउंड ब्लैक, लेकिन एक्चुअली मैं ब्लैक बैकग्राउंड पे हम लोग की लाइटिंग उतनी ज्यादा अच्छी नहीं आएगी, वो आपको नहीं साफ दिखाई दे रहा, ठीक है। तो बच्चों पाइरुवेट ध्यान रखना, जब भी कभी पाइरुवेट की बात करते हैं, और ये कौन सा रेस्पिरेशन है, ये एनारोबिक है। एनारोबिक का मतलब होता है अवायवीय श्वसन, अवायवीय श्वसन। तो अवायवीय श्वसन में जो पाइरुवेट होता है यानी C six H twelve O six होता है बच्चों, ये एक तो अल्कोहल बनाता है two C two H five O H और प्लस ध्यान रखना कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है टू सी ओ टू, है ना। ये क्रिया कवक में या फिर आप ईस्ट में बोल सकते हो, फंगाई में बोल सकते हो। तो आंसर इसका जाना चाहिए अल्कोहल यानी एथेनॉल प्लस कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, ऑप्शन नंबर ए के साथ। बताइए ऑप्शन नंबर ए के साथ। Okay, lactic acid plus carbon dioxide ये कहीं नहीं बनता, पहली बात तो। हाँ सिर्फ लैक्टिक एसिड जरूर बनता है, लेकिन ये बनता है हमारे मसल में, तो मसल में बनता है लैक्टिक एसिड, सिर्फ लैक्टिक एसिड, कार्बन डाइऑक्साइड वो भी नहीं, ठीक है। ग्लूकोज प्लस कार्बन डाइऑक्साइड कभी नहीं बनता। हाँ जल प्लस कार्बन डाइऑक्साइड ये जरूर बन सकता है बच्चों, और ये बनता है तुम्हारा माइटोकॉन्ड्रिया में। और आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया में ये बनता है तुम्हारा वायवीय श्वसन के द्वारा, है ना। यहां वायवीय, यहां पर अवायवीय, और ये भी तुम्हारा अवायवीय। ओके चलो तो आगे बढ़ा जाए। चलिए तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहिए। फिलहाल मैं फिर से बता दूं, अभी मैं यूट्यूब पर बेसिक साइंस की क्लास अभी मैंने ली थी, 200 हार्ड क्वेश्चन आपको सॉल्व कराए थे। आप लोग उस क्वेश्चन का जब तक रिवीजन कीजिए एक महीने तक, मैं साइंस की सीरीज चला दूं। लेकिन अगर आपको बेसिक साइंस इंजीनियरिंग का कह सकते हो एकदम फाउंडेशन बैच का पढ़ना है, थ्योरी के साथ बैच पढ़ना है, तो थ्योरी के साथ बैच को पढ़ने के लिए भी आप माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, वहां से मेरा ये बैच ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपए में पूरा का पूरा बेसिक साइंस का बैच है, बेसिक साइंस इंजीनियरिंग का बैच। मैं आपको बता दूं यहां की फिजिक्स और बेसिक साइंस की फिजिक्स दोनों में जमीन आसमान का अंतर है, आप एक मत कह देना, ठीक है। बस आप ध्यान रखना कूपन कोड जो आपको लगाना है डिस्काउंट पाने के लिए वो योगी टेन लगाना है, कैपिटल में सब कुछ है, ठीक है। और किसी तरह की कोई दिक्कत आती है इस बैच को पढ़ने में तो ये जो सामने नंबर लिखा हुआ है आप इस नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। चलो आगे बढ़ा जाए, ये लीजिए क्वेश्चन नंबर नौवां, कितना प्यारा सवाल है बच्चों। ये वाला सवाल भी मैंने लिखा नहीं, ये भी ग्रुप डी 2022 में आया हुआ सवाल है, अभी रिसेंटली में पूछा गया था। और आपको बता दें इसी तरह का अब रेलवे ने पूरा पूरा पैटर्न बना लिया है, ध्यान रखना, इसी तरह के क्वेश्चन आपको हर बार पूछे रहा। सवाल देख लीजिए, एक तत्व X क्लोरीन के साथ मिलकर एक कंपाउंड HCl बनाता है। देख लो, अब आप ये सोचो HCl नाम के बहुत सारे कंपाउंड हो सकते हैं, है ना। फिर एक तत्व, तत्व X को आवर्त सारणी में बाईं ओर रखा गया, बाईं ओर मतलब इस तरफ, ये है तुम्हारा बाईं ओर और ये क्या है सर, ये है दाईं ओर। तो X बताइए किस ओर रखा गया है सर, X रखा गया है बाईं ओर। फिर बताइए कि निम्नलिखित में कौन सा तत्व, कौन सा कथन तत्व X के लिए सही है, बताओ आप मुझे बताइए। तो आप थोड़ा सोच के देखिए तत्व X क्या हो सकता है। क्या तत्व X मैग्नीशियम हो सकता है? सोचो। नहीं सर मैग्नीशियम नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि मैग्नीशियम क्लोरीन के साथ मिलकर MgCl2 बनाता है। कैसे कह रहे हो मैग्नीशियम? ये HCl यानी X क्या हो सकता है सर? X सोडियम हो सकता है, यस। पोटेशियम हो सकता है, यस। लिथियम हो सकता है, बिल्कुल, है ना। तो बच्चों हमारा कंपाउंड NaCl हो सकता है, KCl हो सकता है, LiCl हो सकता है, इनमें से कुछ भी कंपाउंड हो सकता है बच्चों, समझ रहा बात को? अब बोलो इन्होंने क्या बोला, यह एक संयोजी इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल, जितने भी X हो सकते हैं वो सोडियम, पोटेशियम, लिथियम, बताओ इनमें संयोजकता कितनी है, एक। यह एक संयोजकीय इलेक्ट्रॉन है, ये एकदम सही है, है ना। यह धातु और ठोस है, एकदम सही। सोडियम, पोटेशियम, लिथियम सब के सब धातु हैं और ठोस भी हैं, ये भी एकदम सही। भाई धातुओं में लिक्विड अवस्था में कौन होता है? कहना लिक्विड अवस्था में केवल और केवल एक ही होता है, लेड, जिसको आप पीबी कहते हैं। तो यह ठोस और धातु है, ठोस है एकदम सही। यह अधातु है, गैस है, गलत सर, अधातु नहीं हो सकता, गलत। इनमें पांच संयोजी इलेक्ट्रॉन है सर? नहीं सर, ये पांच संयोजी कहां है सर, ये तो इनमें पांच संयोजी इलेक्ट्रॉन है, नहीं सर गलत है। ओके, तो पहला और दूसरा इसका सही आंसर दिया है, पहला दूसरा आ, ठीक है, पहला और दूसरा बच्चों इन्होंने ऑप्शन गलत बनाया है। हम्म, यह एक संयोजी इलेक्ट्रॉन है एकदम सही, यह धातु और ठोस है ये एकदम सही, यह अधातु और गैस है नहीं सर गलत है। इनमें पांच संयोजी इलेक्ट्रॉन है, दो कॉमा आठ कॉमा एक, पांच संयोजी इलेक्ट्रॉन थोड़ी ना एक ही है, नहीं। पहला और दूसरा इसका सही है। एक काम करो आप कोई एक ऑप्शन को सही कर लो, मुझे लगता है कि वाला मिस्टेक हो रही है, है ना, तो आप इसको सही कर लीजिए, आप इसको सही कर लो बच्चों।
ठीक है, तो इसका जो सही आंसर जाना चाहिए वो जाना चाहिए ऑप्शन नंबर डी के साथ। चेक कीजिए बच्चों, आप खुद सोचो ना, पहला और चौथा ये एक साथ कभी सही नहीं हो सकते, दूसरा और तीसरा कभी एक साथ नहीं सही हो सकते, सोच देखिए, है ना। तो एक्स के बारे में एक संयोजी और धातु और ठोस, यानी पहला और दूसरा उत्तर सही है, बाकी आंसर हमारे गलत है। समझिए बात को, ठीक है, बताओ। नहीं भाई हाइड्रोकार्बन क्यों नहीं हो सकता? अरे नहीं भाई हाइड्रोकार्बन क्यों होगा? क्योंकि ये लेफ्ट साइड रखा जाता है ना, हाइड्रोजन तो राइट साइड भी होता है। आप मुझे बताइए, ये जो सत्रहवां वर्ग है उसमें हाइड्रोजन भी तो रहता है ऊपर साइड, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है तो ये ऑप्शन नंबर हमारा डी के साथ जाएगा। हाइड्रोजन दोनों साइड होता है भाई, लेफ्ट साइड भी होता है, राइट साइड भी रखा होता है, दोनों। ओके, देखिए हाइड्रोजन यहां पर भी होता है, और हाइड्रोजन को कहां रखा जाता है? सत्रहवें वर्ग में भी रखा जाता है। आप मुझे बताइए, हाइड्रोजन दोनों साइड रखा जाता है, ये सिर्फ लेफ्ट साइड नहीं होता, इसीलिए हाइड्रोजन नहीं हो सकता। निम्नलिखित में कौन सी धातु का वैद्युत अपघटन प्राप्त किया जा सकता है? आप बताइए इनमें से किस धातु का वैद्युत अपघटन प्राप्त किया जा सकता है? ग्रुप डी 2022 का क्वेश्चन है, बताइए। हाँ आप लोग कह रहे हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, बात आपकी सही है, है तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड कैसे हो सकता है जब हाइड्रोजन को लेफ्ट और राइट दोनों साइड रखा जाता है? समझिए, निम्नलिखित में कौन सी धातु वैद्युत अपघटन द्वारा प्राप्त की जाती है? याद रखना, वैद्युत अपघटन द्वारा सिर्फ और सिर्फ वही धातुएं प्राप्त की जा सकती है जो आयनिक कंपाउंड बनाती है। कैसा कंपाउंड? आयनिक। और आयनिक कंपाउंड बनाने वाली बताइए इनमें से कौन कौन सी धातु है? कहना देखो सर, सोडियम है, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है। बच्चों यही तीन ऐसी धातु हैं जो आयनिक कंपाउंड बनाती है, और आयनिक कंपाउंड बनाती है, इसीलिए इसीलिए इसका उत्तर किसके साथ जाना चाहिए? ऑप्शन नंबर बी के साथ। कॉपर, कॉपर हमेशा आयनिक कंपाउंड नहीं बनाती क्योंकि डी ब्लॉक एलिमेंट है, ये कई बार कोवैलेंट भी बनाती है, कई बार आयनिक भी बनाती है, समझो बात को, ठीक है। तो ध्यान रखना, जो हमारा प्योर आयनिक कंपाउंड बनाती है सर उन्हीं का ही वैद्युत अपघटन किया जा सकता है, ऑप्शन नंबर बी के साथ, ठीक है। अब वैद्युत अपघटन वाली क्रिया में आप समझते भी हो, एनोड पर क्या मिलता है, कैथोड पर क्या मिलता है। चलिए चलिए आंसर दीजिए, क्या बात है, थोड़ा सेशन को और आगे बढ़ाइए, एक बार सेशन को शेयर कीजिए। कार्बन मोनोऑक्साइड और दो हाइड्रोजन जब मिलते हैं तो एक नया कंपाउंड बनाते हैं पी। आपको बताना है कि ये पी क्या है, फटाफट जल्दी से बताइए ये पी क्या है, ये पी क्या है, आप लोग पी के बारे में बताना, आंसर दीजिए।
अच्छा, कुछ आंसर तो बड़े उल्टे सीधे हैं जो कि हो ही नहीं सकते। आप सोचो, हमेशा ध्यान रखना, अगर अभिकारक में भी हाइड्रोजन है तो उत्पाद में हाइड्रोजन नहीं हो सकता, किसी कीमत में नहीं हो सकता, किसी भी कीमत में नहीं हो सकता। अब ऐसे सी डबल ओ एच ये कोई कंपाउंड नहीं होता, ये तो एक कह सकते हो क्रियात्मक समूह है, तो कभी भी ये अकेले नहीं आता। सी डबल ओ एच कभी अकेले नहीं आ सकता। सी एच ओ सर ये भी एक कार्यात्मक समूह है, ये भी कभी अकेले नहीं आ सकता। सी एच ओ कभी अकेले नहीं आ सकता, कभी नहीं आ सकता। लेकिन इसका सही आंसर जाएगा मेथेनोइक एसिड के साथ, सी एच थ्री ओ एच के साथ। ओके, ऑप्शन नंबर डी। बताइए, बात आपको क्लियर है? चलो आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये लीजिए क्वेश्चन नंबर बारहवां। बच्चों ये वाला सवाल भी ग्रुप डी 2022 में पूछा गया था, मेंडलीफ की आवर्त सारणी से पूछा गया सवाल है। एक बार जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए बारहवें नंबर का। ठीक है, थोड़ा ध्यान से पढ़ना। देखो हाइड्रोजन को हम लोग पहले और सत्रहवें वर्ग दोनों में रखते हैं। हाइड्रोजन क्या है आप मुझे बताइए, धातु है कि उपधातु है? पहले मुझे बताइए हाइड्रोजन क्या है, जल्दी से मुझे सब लोग कमेंट करके बताइए हाइड्रोजन क्या है, हाइड्रोजन धातु है कि उपधातु है? फटाफट जल्दी से कमेंट करके बताइए हाइड्रोजन क्या है। ठीक है, आगे बढ़ा जाए। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन, अच्छा इनमें से गलत कथन का चयन कीजिए। देखो जब मेंडलीफ ने आवर्त सारणी में काम करना शुरू किया था तब तिरसठ तत्व थे। बच्चों एकदम सही बात भाई, मेंडलीफ ने जब अपनी आवर्त सारणी दी थी तब तिरसठ तत्व ही थे, और मेंडलीफ की आवर्त सारणी लगभग सन अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी के आसपास आई थी, है ना, ये एकदम सही है। मेंडलीफ ने ऑक्सीजन और हाइड्रोजन वाले तत्वों द्वारा निर्मित यौगिक पर ध्यान केंद्रित किया था। बच्चों ये वाला पॉइंट भी एकदम सही है। मेंडलीफ ने ज्यादातर जो अपनी आवर्त सारणी दी थी ना, वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से जो कंपाउंड बनाते उन्हीं के इर्द गिर्द थी। उसके बाद मेंडलीफ ने तत्वों के परमाणु क्रमांक के बीच संबंध में जांच दी, नहीं सर गलत है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी पूरी तरीके से जो बेस्ड थी ना, वो किस पर बेस्ड थी, कह देना वो बेस्ड थी किस पर, परमाणु भार पे। और इन्होंने देखो ऑप्शन नंबर सी में परमाणु क्रमांक कह दिया, गलत है सर, ये गलत है, परमाणु क्रमांक टोटली गलत है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी जाएगा, परमाणु क्रमांक पर आधारित नहीं थी, परमाणु भार पर आधारित थी, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरहवां। अच्छा तेरहवां ये लीजिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पढ़िए जल्दी से, आंसर दीजिए फटाफट। ये भी 2022 में आया हुआ सवाल है, आपने देखा भी होगा इस सवाल को, बताओ आंसर।
ओके, क्या बात है, यस वेरी गुड। मेंडलीफ का घर कहां था? यार ये तो मुझे नहीं पता, देखना पड़ेगा। गर्भ निरोधक उपकरणों के उपयोग में के संबंध में निम्नलिखित में से एक के अलावा शेष सभी तत्व, शेष सभी का कथन सत्य है। आपको बताना है कि शेष सभी का कथन सत्य है और गलत विकल्प का चयन कीजिए। आपको गलत इसमें ही बताना है, सभी सही है लेकिन गलत बताइए। लेकिन किसके बारे में बताना गलत कथन? गर्भ निरोधक उपकरण के बारे में बताना है कि कौन सा गलत है। ध्यान से पढ़ना, ठीक है। चलो पहला देखिए, इनका उपयोग गर्भ अवस्था को रोकने या उसमें देरी के लिए किया जाता है। ये तो भाई एकदम सही है। भाई जितने भी गर्भ निरोधक उपकरण होते हैं इनका उपयोग जो है गर्भ अवस्था को रोकने के लिए या देरी में किया जाता है, एकदम सही। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, गलत। बच्चों जितने भी इतने इसके उपकरण होते हैं उन सभी का कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट होता है, आप कैसा भी कर लीजिए। इनके उपयोग से प्राकृतिक प्रक्रिया जनन के विरुद्ध किया जाता है, ये भी एकदम सही है। जनसंख्या की अनियंत्रित वृद्धि को रोकने के लिए इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ये भी सही है, सब कुछ सही है। लेकिन इन्होंने जो लाइन बोली ना, इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो बच्चों यही वाला कथन गलत है और इन्होंने गलत कथन ही चुनने को कहा था। और रेलवे ने भी यही वाला आंसर सही किया, ऑप्शन नंबर बी, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, साइक्लोपेंटेन में एकल बंधों की संख्या बताइए। साइक्लोपेंटेन की बात आ रही है, आंसर दीजिए। ओके, क्या बात है। थोड़ा एक बार सेशन को शेयर करते हो, मैं फिर से कह दूं जो भी बच्चे नए हैं आप जुड़े रहिए। आप एएलपी की तैयारी करते हैं, आप आरआरबी जेई की तैयारी करते हैं। एएलपी में तो 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आरआरबी जेई में 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हर तरह के क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है आपको इस क्लास में मिलेगा। साइक्लोपेंटेन, बच्चों साइक्लोपेंटेन का मतलब ये होता है कि आप पेंटेन यानी एक पेंटागन बना दीजिए, इस तरीके से एक पेंटागन बना दीजिए सिंगल बॉन्ड के साथ। लेकिन कार्बन की कितनी संयोजकता होती है? 4, पता है ना। तो कार्बन की यहां 2 संयोजकता पूरी है, 2 हाइड्रोजन और लगा दीजिए। कार्बन की 2 संयोजकता पूरी है, 2 हाइड्रोजन और लगा दीजिए। कार्बन की 2 संयोजकता पूरी है, 2 हाइड्रोजन और लगा दीजिए। कार्बन की 2 संयोजकता पूरी है, 2 हाइड्रोजन और लगा दीजिए, ठीक है। यहां पर भी 2 हाइड्रोजन लगा दीजिए। तो बच्चों ये बताइए जरा, ये साइक्लोपेंटेन की स्ट्रक्चर बन गई, बन गई ना? ऐसे ही बनाना होता है, आपको पता है। जैसे कि अगर कह देता कि सर अच्छा साइक्लोहेक्सेन बना के दिखाइए, साइक्लोहेक्सेन बना के दिखाइए, तो साइक्लोहेक्सेन भी ऐसे ही बनाना है। साइक्लोहेक्सेन बेंजीन नहीं होता, ध्यान रखना, साइक्लोहेक्सेन बेंजीन नहीं होता, ऐसे बना दिया, ओके। और हर जगह कार्बन की 2 संयोजकता पूरी है और बाकी बची 2 संयोजकता को किसके साथ फिट कर दीजिए, कह देना बाकी बची 2 संयोजकता को हाइड्रोजन के साथ, हाइड्रोजन के साथ, हाइड्रोजन के साथ फिट कर, ये साइक्लोहेक्सेन।
समझो। तो साइक्लोपेंटेन और साइक्लोहेक्सेन बनाना सीख गए ना। अब इसमें देख लीजिए कुल एकल बॉन्ड कितने हैं, तो कहना एक कार्बन एक दो तीन चार ऐसे जोड़िए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, टोटल यहां पर सिंगल बॉन्डों की संख्या पंद्रह है। चेक कीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए तो बढ़िया सवाल था ये, आया हुआ सवाल ये लीजिए, ये वाला सवाल भी देखिए, ये भी तुम्हारा ग्रुप डी 2022 में सवाल है, फिजिक्स से क्वेश्चन है और पूछा जा रहा है आपका मैग्नेटिज्म से, ध्यान से पढ़िएगा नहीं तो गलत हो जाएगा। एक विज्ञान की पुस्तक में ए और बी, एक विज्ञान की पुस्तक में ए और बी द्वारा नामांकित चित्रों को दो नामांकित दो छड़ों के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र को दिखाया गया। विज्ञान की कोई पुस्तक रही होगी, इन्होंने कहा कि एक विज्ञान की पुस्तक है उसमें दो छड़ बनी हुई थी, उनमें से एक छड़ थी कौन सी, ए, इन्होंने ए का नाम दिया है, और दूसरी छड़ बताइए कौन सी थी, सर दूसरी छड़ थी बी, ऐसे बी, ठीक है। फिर क्या बोला जा रहा है, ए में छह रेखाएं इसके दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है। देखो आपको पता है कि जो इसका साउथ पोल होता है ना, साउथ पोल, उसमें रेखाएं प्रवेश करती हैं। तो साउथ पोल में बताइए कितनी रेखाएं प्रवेश करती हैं, छह। ए में छह रेखाएं प्रवेश करती है, तीन चार पांच छह, छह रेखाएं प्रवेश करती है। फिर क्या बोला जा रहा है साउथ पोल में, फिर बोला जा रहा है कि और बी में इसके उत्तरी ध्रुव से तीन रेखाएं निकलती हैं। मान लीजिए ये रहा इसका नॉर्थ पोल इधर, और यहां से कितनी रेखाएं निकलती है, तीन। तो आप मुझे बताइए अगर ये तीन रेखाएं यहां से निकल रही हैं, यहां छह रेखाएं प्रवेश कर रही हैं, तो दोनों का जो ए, क्या होना चाहिए, ए की सामर्थ्य बी की सामर्थ्य की होनी। सामर्थ्य का मतलब होता है यहां पर चुंबकीय क्षेत्र, सामर्थ्य का मतलब होता है चुंबकीय क्षेत्र। तो आप मुझे बताइए ए का चुंबकीय क्षेत्र है ना और बी का चुंबकीय क्षेत्र, ये दोनों अलग अलग होगा कि समान होगा? ओके, अब पूछा क्या ये भी सुनिए, ए की सामर्थ्य कॉमा बी की सामर्थ्य की होगी, ए की सामर्थ्य पूछी जा रही है, ए की सामर्थ्य पूछी जा रही है बी की तुलना में, क्या आंसर दोगे है ना? तो आप पहले मुझे बताओ इनमें से किसकी सामर्थ्य ज्यादा है, किसकी सामर्थ्य ज्यादा है? तो कहना सर देखो यहां पर रेखाएं घनी घनी है और यहां पर रेखाएं पास पास है। मैंने कई बार बताया जब रेखाएं घनी घनी होती है, घनी घनी यानी पास पास होती है, वहां पर चुंबकीय क्षेत्र ज्यादा होता है, है ना। और जब रेखाएं दूर दूर होती है वहां पर चुंबकीय क्षेत्र कम होता है। तो रेखाएं यहां पास पास है, यहां चुंबकीय क्षेत्र ज्यादा होगा, इसलिए बी का चुंबकीय क्षेत्र ए, एटा ए वाली छड़ का चुंबकीय क्षेत्र बी वाली चुंबकीय क्षेत्र का डबल होगा, है ना। तो इसका जो सही आंसर जाना चाहिए वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहिए, दुगने के साथ जाना चाहिए। बताइए बात सबको क्लियर है ना? तो रेखाओं की संख्या से हम लोग अंदाजा लगा सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा। बताइए बात सबको क्लियर है? आगे बढ़ा जाए, चलो आगे बढ़ा जाए। ये लीजिए क्वेश्चन नंबर सोलहवां, ये ऑप्टिक्स का न्यूमेरिकल है, बताइए आंसर।
ध्यान से पढ़ना, बहुत बढ़िया सवाल है, एकदम आसान सवाल है, कुछ नहीं है सवाल में, लेकिन आपको लगेगा बड़ा कठिन। देखो क्या है, एक प्रकाश की किरण एक ऑप्टिकल फाइबर में चलती है, जैसे कि ये आरआरबी जेई 2018 सवाल है, जैसे कि चित्र में दिखाया गया है, ग्लास स्लैब को पार करने के लिए लिया गया समय, मतलब यहां पर एक स्लैब है और यहां से कोई किरण आती है, तो बोला जा रहा है कि इस किरण द्वारा इस पट्टी को पार करने में लिया गया समय बताइए कितना है। अब पट्टी बताइए कितनी मोटाई है इसकी, ये 12 किलोमीटर है और अपवर्तनांक दिया गया है तीन बटे दो। <laughs> ठीक है, तो आपको पता है कि जब ये प्रकाश की किरण बाहर होगी तब इसकी चाल होगी सी, तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर पर सेकेंड निर्वात में, है ना। लेकिन हमें तो इस पट्टी को पार करने में लगा समय पूछ रहा है, इस पट्टी को पार करने में। सर दो दिन से आपका क्लास नहीं हुआ था क्या? नहीं, दो दिन से नहीं हुआ था, एक्चुअली मेरी तबीयत भी खराब थी और सिस्टर की शादी सगाई भी थी, है ना, फतेहपुर के पास हुई है, बहुआ, बहुआ सुना है, फतेहपुर के पास पड़ता है, एक छोटा सा कस्बा है बहुआ, वहीं पर था, इसलिए मुझे जाना था। तो मैंने कहा कि बाहर देखो स्पीड इतनी होती है, लेकिन अगर अंदर स्पीड निकाली जाए तो अंदर स्पीड निकालने का फॉर्मूला होता है सी डिवाइड बाई म्यू, होता है ना। सी का मतलब तीन गुणे दस की पावर आठ और म्यू का मतलब तीन बटे दो, और जैसे तीन बटे दो करेंगे तो तीन से तीन कैंसिल, तो अंदर स्पीड आ जाएगी दो गुणे दस की पावर आठ मीटर पर सेकेंड। तो माध्यम में, किसी माध्यम में प्रकाश की चाल निकालने का यह फॉर्मूला होता है सी बटे म्यू, निकाल लिया। अब आपको माध्यम में प्रकाश की चाल पता चल रही बच्चों और माध्यम दूरी पता चल रही, तो दूरी और चाल दोनों पता चल रही है, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। तो दूरी है 12 किलोमीटर, 12 गुणे एक हजार कर देना, मीटर बना लेना, और चाल कितनी है दो गुणे दस की पावर आठ, देख लो। तो मुझे जो नजर आ रहा है सर बारह बटे दो छह हो जाएगा, और छह गुणे ये ऊपर जाएगा दस की पावर माइनस पांच, सर इतना सेकेंड होगा, छह गुणे दस की पावर माइनस पांच सेकेंड। लेकिन इन्होंने आंसर देखो माइक्रो सेकेंड में लिखा है, तो सही है ना सर। माइनस माइनस पांच को माइनस छह कर लो, और जैसे आप इसको माइनस छह करोगे तो साठ गुणे दस की पावर माइनस छह सेकेंड। अब माइनस छह हटा दीजिए बच्चों, तो बताइए इसका आंसर कितने के साथ जाएगा, सिक्सटी माइक्रो सेकेंड के साथ जाएगा। ये सवाल का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। सवाल बहुत अच्छा था, है ना। तो बताइए प्रश्न सबको समझ में आ गया ना, कोई टेंशन तो नहीं है ना, एकदम आसान सवाल है, कठिन नहीं ना। और ऐसे सवाल आपको आने भी चाहिए, ध्यान रखना, बहुत आसान सवाल होते हैं। चलिए आगे बढ़ा जाए, ये लीजिए। अच्छा उससे पहले मैं बता दूं, अगर आप लोग एएलपी की तैयारी करना चाहते हैं या फिर आरआरबी जेई की तैयारी करना चाहते हैं, सिर्फ CBT-1 पढ़ाना चाहते हैं या CBT-1 प्लस CBT-2 दोनों पढ़ना चाहते हैं, तो ये सारे के सारे बैचेस आपको हमारे एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे। एप्लीकेशन से पढ़ाई करने का बस एक एडवांटेज होता है, आपको चैप्टर वाइज हर चैप्टर की थ्योरी पढ़ाई जाती है, फिर उसके क्वेश्चन सॉल्व कराए जाते हैं, पीडीएफ मिल जाती है, बहुत सारे एडवांटेज हो जाते हैं। मतलब एक कंप्लीट पैकेज होता है एक प्रकार से कह सकते हो किसी भी एग्जाम की तैयारी करने के लिए। तो आप लोग माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, प्ले स्टोर पे जाइए, माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और वहां से ये सारे के सारे बैचेस ले सकते हैं। ओके, चलो किसी तरह की कोई दिक्कत आती है तो ये आप नंबर सामने लिखा रहता है, आप इस पे कॉल कर ले, इसमें आप मेरा साइंस का Foundation Batch भी ले सकते हैं। अरे वाह, ये सवाल बहुत सही बच्चों, ये वाला प्रश्न भी ग्रुप डी 2022 में आया था, लेकिन अभी तक यूट्यूब पे किसी ने ये क्वेश्चन नहीं सोल्व कराया है ना। एक्चुअली में मुझे भी बड़ा लेट पता चला इस क्वेश्चन के बारे में, लेकिन विश्वास मानिए जब मुझे पता चला तो मैंने सोच लिया था कि मैं ये वाले क्वेश्चन को सॉल्व जरूर कराऊंगा। ठीक है, बड़ा बेहतरीन, बड़ा खूबसूरत सवाल है, बस आप देखते रहिए। एक नई चीज आपको इस सवाल में पूछी गई है, हालांकि नई बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन मैंने यूट्यूब पर अभी तक ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ाया था, इसलिए मैं तो इसको नया कहूंगा। हालांकि आपने भी हो सकता है ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा, क्योंकि ग्रुप डी में ऑप्टिक्स इतनी खतरनाक पूछी गई थी, अभी तो कुछ नहीं, इसके बाद दो दो लेंस वाले सवाल भी पूछे रहे हैं, एक लेंस ये, एक लेंस ले, बताइए इमेज कहां बनेगी। बहुत बढ़िया सवाल है, थोड़ा बहुत ध्यान से सुनना। सवाल क्या, धैर्य देना पड़ेगा वाले सवाल में, जल्दीबाजी में हो कोई तो आप चाय वाय पी लीजिए जब तक है, थोड़ा समय लगेगा इसमें, क्योंकि समय इसलिए नहीं कि मुझे नहीं आता, समय इसलिए कि मुझे आपको समझाना पड़ेगा ये वाला सवाल। ठीक है, सवाल देखिए क्या है, पांच सेंटीमीटर लंबाई की रॉड ए बी, एक रॉड है जिसकी लंबाई पांच सेंटीमीटर है, अनुदैर्ध्य आवर्धन, अनुदैर्ध्य आवर्धन का मतलब लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन क्या होगा। देखो एक होता अनुप्रस्थ आवर्धन और एक होता अनुदैर्ध्य। अनुप्रस्थ का मतलब ये होता है कि जब आपकी रॉड ऐसे लंबवत रखी हो, ध्यान रखना, इसे बोला जाता है अनुप्रस्थ। ठीक है, अगर आपकी रॉड ऐसे समांतर रखी हो तो बच्चों इसको बोला जाता है अनुदैर्ध्य। ये वर्ड आप लोगों के लिए नया होगा, लेकिन आपको मैं बता दूं, एक बार समझ लोगे समझ में आ जाएगा। देखो अनुप्रस्थ आवर्धन रॉड ऐसे रखी होती, यानी एक्सिस के परपेंडिकुलर। अनुदैर्ध्य आवर्धन कहा जा रहा है एक्सिस के पैरेलल रखी होगी। ठीक है, अब देखो आगे, इसके मुख्य अक्ष पर के साथ रखा गया है, आर बराबर 20 सेंटीमीटर है, तो ये तुम्हारा पोल हो गया बच्चों, आगे तुम्हारा फोकस होता है बच्चों, और आगे तुम्हारा क्या होता है, आगे होता है सेंटर। क्लियर है ना, आगे क्या होता है, आगे होता है सर सेंटर। फिर उन्होंने क्या बोला सर, इन्होंने ये बोला कि सर आगे सेंटर है, लेकिन इन्होंने कहा है कि इसकी जो रेडियस है, यानी रेडियस ये सर 20 सेंटीमीटर इसकी रेडियस होगी। ठीक है, फिर देखो क्या है, अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण मैंने पहले ही बना दिया, ये देखिए अवतल दर्पण है, इसका एक छोर, इसका मतलब किसका, इस रॉड का एक छोर टू एफ, टू एफ की दूरी पर रखा है, तो टू एफ क्या होता है, है ना, अगर यहां तक की दूरी एफ होती है तो ये वाली दूरी टू एफ, लेकिन इसका एक छोर टू एफ पे रखा है।
तो और इसकी छवि कैसी बनती है? बढ़ी हुई प्रतीत बनती है। इसकी छवि कैसी बनती है? बढ़ी हुई प्रतीत बनती है, बढ़ी हुई, है ना। तो आप मुझे पहले बताइए रॉड को कैसे रखा गया है। सबसे पहले तो देखो अनुदैर्ध्य रखा गया है और छवि को बड़ा हुआ बनाना है, बड़ा बड़ा, और छवि की लंबाई कितनी है, ए, उसकी रॉड की लंबाई कितनी है, 5 सेंटीमीटर, ये देखो। तो आप मुझे बताओ इसका एक सिरा, एक सिरा कहां पर रखा गया है? एक छोर टू एफ पर रखा गया है। टू एफ यही होता है बच्चों, ये क्या है टू एफ। तो आप मुझे बताइए ये रॉड की पोजीशन, ये रॉड की पोजीशन सही है कि गलत है, जल्दी बताइए। एक सिरा टू एफ पे रखा है तो रॉड की एक पोजीशन ये बन सकती है, एक पोजीशन ये बन सकती है। और बच्चों रॉड की दूसरी पोजीशन क्या बन सकती है? तो कहना रॉड की दूसरी पोजीशन बन सकती है ये, इसमें भी एक सिरा देखो टू एफ पे ही रखा है। आप जल्दी बताइए पहली और दूसरी पोजीशन में से कौन सी पोजीशन सही है, आंसर दीजिए। हाँ, फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर, ये सब बच्चों वाला काम है यार, मैंने बताया ना थोड़ा समय लगेगा। लेकिन पहले मैंने आपसे पूछा कि इन्होंने लास्ट में लाइन लिखा है ना कि इसका एक छोर टू एफ पे है, एक छोर यहां पर भी टू एफ पर है और इसकी छवि बढ़ी हुई बनती है। तो आप मुझे बताइए रॉड की छड़ की पहली वाली पोजीशन सही हो रही कि दूसरी वाली पोजीशन सही हो रही, आप मुझे बताइए पहले। मैं थोड़ा वेट करूंगा लेकिन मुझे पता करना है ये वस्तु है, पहली वाली पोजीशन सही होगी कि दूसरी वाली, क्योंकि दोनों ही कंडीशन में इसका एक सिरा देखो टू एफ पे रखा है, इसका एक सिरा कहां रखा है, टू एफ पे रखा है। लेकिन ध्यान रखना इसकी छड़ कैसी है, बढ़ी हुई प्रतीत होती है, बढ़ी हुई प्रतीत होती है, है ना। जैसे रोशन वाले ने कहा पहले वाला, पहली वाली कंडीशन सही है, जिंदगी फेल ने कहा दूसरी वाली कंडीशन सही है रखी होने की, दूसरी वाली, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूं, एक एक को बताता हूं। जैसे कि कुछ बच्चों ने कहा कि पहली वाली कंडीशन सर रॉड की सही है, मैंने कहा अच्छा पहली वाली कंडीशन सही है तो प्रतिबिंब कैसा बनना चाहिए। मैंने कहा पहली वाली कंडीशन अगर सही है सर तो बताइए इसका प्रतिबिंब कैसा बनना चाहिए, मैंने आपसे पूछा। तो कहना अगर पहली वाली कंडीशन सही है तो इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा, मैं बताता हूं, बस आप सुनिए। अगर पहली वाली कंडीशन सही है, ये सी है, ये सी है, अगर पहली वाली कंडीशन सही है तो इसका प्रतिबिंब पता कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। सबसे पहले तो उल्टा बनने का मतलब सेंटर पे जितनी ऊंचाई है उतनी ऊंचाई सेंटर पे नीचे मिलेगी। और आपको पता है कि जब कोई वस्तु इन्फानाइट और सेंटर के बीच यहां रखी होती है, इन्फानाइट और सेंटर के बीच रखी होती है, प्रतिबिंब सेंटर और फोकस के बीच में बनता है, लेकिन थोड़ा सा छोटा बनता है। ये जितनी हाइट हो रही उससे थोड़ी सी कम हाइट हो रही, तो इसका प्रतिबिंब कुछ ऐसे बनेगा, इसका प्रतिबिंब कुछ ऐसे बनेगा। अब आप जल्दी से मुझे बताइए इसका जो प्रतिबिंब बना, ये ऑब्जेक्ट है, ये इमेज है, तो इमेज बढ़ा हुआ बना है कि घटा हुआ बना है, छोटा बना कि बड़ा बना है?
ओके, आई थिंक आपको आपका सवाल का आंसर मिल गया होगा ना। यानी ये वाली पोजीशन, पहली वाली पोजीशन गलत होगी, क्योंकि सवाल में लिखा है बढ़ा, सेंटर में तो सेंटर जैसा ही बनेगा, लेकिन जो वस्तु यहां पर रखी होगी ये हाइट आएगी तो इसका थोड़ा कम हाइट प्राप्त होगी, तो इमेज जो है वो घटा हुआ मिलेगा, तो पहली वाली कंडीशन सही नहीं होगी। ओके, तो इसका मतलब ये हुआ कि दूसरी वाली कंडीशन सही होगी। चलो मैं दूसरी वाली कंडीशन बना देता हूं, यानी वस्तु की कौन सी कंडीशन सही होनी चाहिए सर? यहां पर ये सेंटर, तो ये वस्तु की सही कंडीशन होनी चाहिए। ये वस्तु की लंबाई कितने सेंटीमीटर है इसकी सर? लंबाई इसकी है बच्चों पांच सेंटीमीटर, यानी यहां से लेकर यहां तक ये कितना है? ये पांच सेंटीमीटर है। वस्तु रखी कहां है? सेंटर पर रखी है। ये तुम्हारा सेंटर हो गया, ये तुम्हारा सेंटर। चलो ये तुम्हारी क्या है सर? ये वस्तु है, यानी ओ है, ऑब्जेक्ट। इसका प्रतिबिंब देख लेते हैं, प्रतिबिंब कैसा बनेगा। तो कहना इसका प्रतिबिंब तो बड़ा आसान है सर। कैसे बड़ा आसान है सर, मुझे बताइए। कहना जितनी ऊंचाई सेंटर पे मिलती है बच्चों उतनी ऊंचाई सेंटर की विपरीत दिशा में मिलेगी। मैंने कहा बिल्कुल एकदम सही कह रहे हो। फिर ये ऊंचाई जो सेंटर ऑफ फोकस के बीच में है, ये ऊंचाई का प्रतिबिंब यहां कहीं बनेगा, लेकिन थोड़ा सा बड़ा हुआ बनेगा, क्योंकि वस्तु अगर सेंटर ऑफ फोकस के बीच में होती है तो प्रतिबिंब सेंटर और इनफाइनाइट के बीच में बनता है ऐसे। तो ये कुछ इसका इमेज बनेगा, ये कुछ इसका इमेज बनेगा। बताओ इन्होंने क्या बोला था? इन्होंने अनुदैर्ध्य आवर्धन बोला था। मतलब ये है कि अगर ये पांच सेंटीमीटर है तो आप मुझे बताइए ये कितना बढ़ा हुआ मिलेगा इसको, ये कितना बढ़ा हुआ मिलेगा, उससे हम लोग अनुदैर्ध्य आवर्धन निकाल लेंगे, यानी ये एक्स निकालिए पहले तो, ठीक है। सीधा कैसे बनेगा? सीधा नहीं बनेगा। अच्छा सर लिखा हुआ है, मुझे लगा सीधा लिखा हुआ है, सर लिखा हुआ है, ठीक है। चलो तो आप कहना सेंटर तो, तो मारो गोली, आप मेन ये निकालो, ये ये निकालो, बस ये निकालो। तो ये इसका प्रतिबिंब होना ना, इसका प्रतिबिंब ये आया है। तो तुम्हें क्या करना है, फोकस दूरी ले लीजिए माइनस दस सेंटीमीटर, वस्तु की दूरी ये वाली लीजिए, यहां से लेकर ये वाली लीजिए वस्तु की दूरी, है ना। तो कहना ये पूरा बीस है, बीस में से पांच घटा दीजिए तो वस्तु की दूरी कितनी हो जाएगी सर, माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। और यहां से प्रतिबिंब की दूरी निकालिए, और जो प्रतिबिंब की दूरी होगी वो सर यहां से लेकर यहां तक की दूरी हो जाएगी। बताओ, ठीक है। चलिए प्रतिबिंब की दूरी निकाल लोगे सब लोग। दर्पण फॉर्मूला लगाना है, क्या होता है, one upon F, one upon F, ये सब चीजें ना आपको सब चीजें थ्योरी पता होना चाहिए, नहीं थ्योरी पता तो विश्वास मानिए आप फिर बड़ा पीछे हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को पता है, सिर्फ आप ही तो नहीं पता। वन अपॉन वी निकालिए, ये एक बटे पंद्रह इधर माइनस एट बटे दस, एलसीएम ले लीजिए तीस टा पंद्रह दूनी तीस, दस तिया तीस, वी बराबर माइनस तीस, है ना। तो v बराबर ये कितना आ गया सर, v बराबर ये माइनस तीस आ गया, माइनस छोड़ दीजिए थोड़ी देर के लिए, तीस सेंटीमीटर आ गया। ओके, अब जल्दी से कोई मुझे x बताएगा, अब मुझे एक्स कोई बताएगा, एक्स, ये एक्स कितना होगा, ठीक है। तो कहना सर देखो ये यहां से यहां तक 30 सेंटीमीटर आया, बहुत ध्यान सुनना, ये यहां से यहां तक 30 सेंटीमीटर और ये यहां से यहां तक 20 सेंटीमीटर। तो आप मुझे बताइए ये एक्स कितना होगा, तो मुझे जो नजर आ रहा है एक्स की वैल्यू सर ये 10 सेंटीमीटर हो जाएगी। मतलब अनुदैर्ध्य आवर्धन में तुमने ये कहा कि वस्तु की लंबाई थी 5 सेंटीमीटर, प्रतिबिंब की ये अनुदैर्ध्य आवर्धन आ गया 10 सेंटीमीटर, ठीक है, समझ रहा है बात को। तो जल्दी बताइए अनुदैर्ध्य आवर्धन 5 से 10 हुआ, तो अनुदैर्ध्य आवर्धन जो उन्होंने पूछा था, कह देना ऊपर 10 नीचे 5, तो बताइए अनुदैर्ध्य आवर्धन कितना आ गया, 2 आ गया। अनुदैर्ध्य आवर्धन कितना आ गया, 2 आ गया। भाई दो गुना लंबाई हो रही है ना, दुगना, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट सबको पकड़ में आ गया ना, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भाई को। अच्छा आप लोगों के लेवल में छोटी बात भी पूछी जा सकती है, जैसे कि पूछ लेगा कि बताइए इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा, तो अगर ये आयताकार है तो प्रतिबिंब देखिए ये कैसा बना हुआ है, समलंब बना हुआ है, समझ रहा है ना। अगर ये आयत था तो प्रतिबिंब कैसा बना हुआ है सर, प्रतिबिंब बना हुआ है समलंब, समलंब प्रतिबिंब है। एरिया पूछ सकता है, ये ऊंचाई देकर है, मान लो ये मैं ऊंचाई दे देता तो प्रतिबिंब का एरिया पूछ सकता है। तो अलग अलग कैटेगरी के सवाल बन सकते हैं, वो हम लोग बहुत हाइपो चले जाएंगे, बट आपको समझना है कि अगर इस तरह का कोई सवाल आ जाता है अनुदैर्ध्य आवर्धन वाला तो भी आपको लगाना आना चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया भाई, थम्स अप करके बता देना सब लोग, बढ़िया सवाल था ये। चलिए ये वाला सवाल भी देखिए, ये सवाल मैंने अपनी तरफ से बनाया हुआ सवाल है क्योंकि इस तरह के सवाल बहुत पूछे रहे तो मैंने सोचा इस तरह का सवाल ले चलते हैं। मैं फिर से बता दूं, पिछला वाला सवाल केवल वही लोग पढ़ें जिनको अवतल दर्पण ना खून में बस चुका है। अगर अभी अवतल दर्पण आपके खून में नहीं है तो पिछला वाला सवाल न छुएं, विश्वास मानिए। और मैं फिर से बता दूं, 30 सेट हैं और सारे के सारे NCERT बेस्ड क्वेश्चन है। और NCERT की हाई स्कूल की फिजिक्स उठा के देखिए, उसमें ऑप्टिक्स बहुत खतरनाक पूछी गई है। ये मैं अपनी तरफ से नहीं ला रहा हूं, सब NCERT में, लाइन से सब NCERT में। बताइए, छवि गर्भावस्था को रोकने के लिए महिलाओं में एक शल्य चिकित्सा विधि दिखाई रही है, इस विधि में किस घटना को रोका जा सकता है? पहले आप मुझे बताइए, ये जो विधि दिखाई रही है आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा? तो होता क्या है कि महिलाओं में ए, कह सकते हो गर्भ धारण को रोकने के लिए इनकी जो फेलोपियन ट्यूब है ना, इसको काट कर ऐसे बांध दिया जाता है। फेलोपियन ट्यूब को काट कर ऐसे बांध दिया जाता है, है ना, जिसको आप लोग नॉर्मली बोलते हो स्त्रियों की नसबंदी हो गई। स्त्रियों की नसबंदी को हम लोग ट्यूबेक्टोमी कहते हैं, ट्यूबेक्टोमी, है ना, ट्यूबेक्टोमी, ठीक है। तो पता है ये ट्यूबेक्टोमी यानी स्त्री नसबंदी में फेलोपियन ट्यूब को ऐसे काट कर बांध दिया जाता है। तो प्रश्न ये है कि बताइए ऐसा क्या हो जाता है, है ना, जिससे कि ये रोका जा सकता है। पहला, अंडे की परिपक्वता। अच्छा, अंडे कहाँ वो होते हैं सर? अंडे तो ओवरी में बनते हैं, अंडे तो ओवरी में बनते हैं, और इसी अंडे में ध्यान रखना, इसी अंडे, यही अंडे हमारा ओवरी में जाके परिपक्व भी हो जाते हैं, थोड़ा बाहर निकलते है ना, फैलोपियन ट्यूब में जाके। तो आपने इसको कट करके अंडे के परिपक्वता को रोका क्या? नहीं सर, गलत। अंडे का प्रजनन रोका क्या? नहीं सर, गलत। गर्भाशय में अंडे का प्रवेश, यस ये सही है। आपने फेलोपियन ट्यूब काटा, इसका मतलब आपके जो अंडे हैं ना वो यहां से निकलने के बाद यहीं तक जाएंगे, कभी गर्भाशय में पहुंच ही नहीं पाएंगे। यही तो मतलब हुआ। शुक्राणु का गर्भाशय में प्रवेश नहीं सर, इसे भी नहीं रोका, गलत। भाई देखो यहां से अगर स्पर्म एंट्री करता है तो वो स्पर्म आपके गर्भाशय में तो जाएगा, लेकिन फेलोपियन ट्यूब में नहीं जा पाएगा। क्यों? क्योंकि वहां आपने काट दिया है ना। ओके चलो आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां। बच्चों ये वाला सवाल भी देखो, ये 2022 का सवाल है, है ना। यहां थोड़ा प्रोटॉन लिख लेना, एक मात्रा छूट चुकी है, ठीक है। बताओ, हाँ मेल की जो होती है वो वास डिफरेंस को वो किया जाता, कट किया जाता, उसे वैसेक्टोमी कहते हैं, ठीक है। Yogi Sir अपना बैच लेना है, अच्छा आपका बैच लेना है बच्चों, आप साइंस का बैच ले सकते हो। मैं फिर से बता दूं, अभी मैं बता दूंगा लास्ट में कि साइंस का बैच आप कैसे ले सकते हैं, नंबर भी सामने लिखा है लेकिन मैं अभी बता भी दूंगा आपको, है ना। चलो सवाल देखिए, चार प्रोटॉनों की संख्या दी रही है, चार तत्वों के प्रोटॉनों की संख्या दी रही है। डब्ल्यू में प्रोटॉन पांच है, एक्स में बारह है, वाई में पंद्रह है, जेड में बीस है, है ना। प्रोटॉन मतलब एटॉमिक नंबर, तो ये हमारा क्या है सर? बोरॉन, बोरॉन की पांच होती है भाई, पांच है तो इसका मतलब क्या हुआ? पांच मतलब बोरॉन, ये बोरॉन होगा। बारह, बारह किसका होता है सर? बारह होता है मैग्नीशियम का। पंद्रह, पंद्रह किसका होता है? फास्फोरस का। और जेड क्या होता है, यानी बीस किसका होता है? कैल्शियम का। देखो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला है विच, इनमें से कौन सा तत्व आवर्त सारणी के एक ही वर्ग में। बच्चों एक ही वर्ग पूछा, एक ही आवर्त नहीं, एक ही वर्ग। तो वर्ग मतलब ऊपर से नीचे सेम होना चाहिए। तो मुझे जो साफ साफ नजर आ रहा है वो नजर आ रहा है कि मैग्नीशियम और कैल्शियम भैया ये एक ही वर्ग के हैं, तो एक्स और जेड ये एक ही वर्ग के हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी के साथ। इसके लिए देखो आपको आवर्त सारणी पूरी आनी चाहिए, मैं पहले बता दूं, आवर्त सारणी में अगर थोड़ा लोचा हो गया ना तो दिक्कत है भाई, फिर मत कहिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। देखो मैं एक बात बता दूं, अगर आप क्वेश्चन से सारी चीजें समझ में आ रही है, जैसे कि मैंने आज बीस क्वेश्चन सॉल्व कराए और आपको ऐसा लगता है कि सर मुझे इसका कॉन्सेप्ट क्लियर है, मुझे बस प्रैक्टिस है, तो आपको किसी भी टीचर का बैच लेने की जरूरत नहीं, एकदम मैं साफ साफ कह रहा हूं, मेरा भी लेने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि पिछले वाले सवाल में आवर्त सारणी का यूज हुआ मुझे नहीं आता, उससे पिछले वाले सवाल में ऑप्टिक्स का यूज हुआ, कॉन्केव मिरर का इस्तेमाल हुआ मुझे नहीं आता, तो फिर आपको पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। चलो आगे देखिए, ईस्ट में अवायवीय श्वसन द्वारा कौन सा पदार्थ उत्पन्न होता है? इन्होंने बोला ईस्ट में अवायवीय श्वसन, ऐसे ऑप्शन है। ये तो मैं एक बार सवाल करा चुका हूं, है ना। तो अवायवीय श्वसन जो होता है वो भी ईस्ट में, ये हमारा एक तो बनाता है क्या है सर, ये एथिल अल्कोहल बनाता है C two H five O H, और प्लस क्या बनाता है, टू टाइम्स बनाता है, two times C two H five O H plus बनाता है टू सी ओ टू, यही तो बनता है ईस्ट में। लैक्टिक एसिड, वाटर, ये सब कुछ नहीं बनता है ना। तो इसका सही आंसर तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा, ठीक है। अवायवीय श्वसन, वायवीय श्वसन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। लोटेश शर्मा, मैंने कुछ दिनों के लिए साइंस का बैच सिर्फ 399 में कर रखा है, है ना। मैं आपको बता दूं आप साइंस का बैच कैसे ले सकते हैं, एक मिनट सुन लीजिए। देखो आपको सबसे पहले एप्लीकेशन कौन सा डाउनलोड करना है, माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करना, माई पाठशाला। आप जैसे ही माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, इस तरीके से आपको science combo for CBT one plus CBT two, ALP वाले भी लेंगे, इसको आरआरबी जेई वाले भी ले सकते हैं, पूरा टोटल ये साइंस है। यहां लर्न मोर में क्लिक करेंगे और जैसे ही लर्न मोर में क्लिक करेंगे वैसे ही आप लोगों को इस तरीके से साइंस कॉम्बो दिखाई दे रहा है। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आपको तीनों मिलेगा थ्योरी वाइज। यहां पर कूपन कोड लगाना है योडी टेन, और योडी टेन लगाने के बाद अभी तो इसमें दाम दिखा रहा है 540, 12 मंथ की वैलिडिटी है, लेकिन योडी टेन लगाने के बाद आपको ये दाम 399 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 399 हो जाएगा। बस भैया इससे सस्ता क्या कर सकता हूं, 399 का मतलब समझ रहे हो है ना, कितना हो गया, एक सौ तैंतीस रुपए के आसपास हुआ फिजिक्स, एक सौ तैंतीस रुपए के आसपास केमिस्ट्री, एक सौ तैंतीस रुपए के आसपास बायोलॉजी। अलग अलग लोगे तो इसका दाम, फिजिक्स का दाम दो सौ उनचास रुपए है, केमिस्ट्री का दो सौ उनचास है, लेकिन एक साथ लेने पे 399 का है। और ये दाम सिर्फ और सिर्फ कल के लिए है, कल या परसों, बस दो दिन, इससे ज्यादा नहीं दे सकता मैं। वैसे इसका जो आइडियल दाम था वो 499 यानी 540 जो दिखाई दे रहा है यही है, है ना। तो आप एक दो दिन में ये वाला बैच साइंस का ले लीजिए सब लोग। और दूसरी मैं बात फिर से बता दूं, आप लोगों को इसी तरीके के हर तरह के क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाएगी। और साइंस का जो Foundation Batch है वो ले लेना, लेकिन अगर आपको बेसिक साइंस लेना है वो भी आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा। आपको कोई भी इंक्वायरी करनी है, इसके अलावा साइंस का कॉम्बो भी ले सकते हैं। ये रहा आपका साइंस का कॉम्बो, साइंस का कॉम्बो भी ले सकते हैं। साइंस का कॉम्बो में आपको हर चीज मिलेगी, मैंने बताया। मैं थोड़ा सा एक दो बातें बता दूं। एप्लीकेशन डाउनलोड करना है आपको माई पाठशाला का, प्ले स्टोर पे जाइएगा, माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करना। मैंने 499 बता दिया था, एक दिन के लिए मैं थ्री तीन सौ निन्यानवे अभी तुरंत जाके करा देता हूँ। बहुत सारे बच्चे कह रहे थे थोड़ा सस्ता कर लो, है ना। और ये रहा नंबर। इसके अलावा मैं एक और कॉन्टेक्ट नंबर दे देता हूँ, अंठानवे जीरो सात इक्यानवे इकतीस चवालीस। साइंस का आप कंप्लीट बैच ले लीजिए। इस बैच की खास बात यह क्या है, इसमें आपको हर चैप्टर की थ्योरी पहले पढ़ाई जाएगी, बाद में क्वेश्चन। मतलब जैसे कि ऑप्टिक्स है, ऑप्टिक्स की मैंने थ्योरी पढ़ा दी, फिर क्वेश्चन, थ्योरी फिर क्वेश्चन, ठीक है। अच्छा, पीडीएफ की बात कर लेते हैं, पीडीएफ कहां मिलेगी? इस क्लास की डेली बेसिस पे पीडीएफ आपको एक टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, सब लोगों को ज्वाइन कर लेना है। Pathshala railway exam, Pathshala railway exam इस टेलीग्राम चैनल पे आपको इसकी पीडीएफ देखने को मिलेगी, ठीक है। मैंने पूछा परचेज किया, हाँ जो लोग CBT one plus CBT two का कॉम्बो परचेज कर चुके हैं, यानी पूरा खरीद लिया है, उनको अलग से कुछ नहीं खरीदने की जरूरत है, उनको सब मिलेगा, ठीक है। आप लोग मतलब हमारे दामाद हो रहे हैं एक प्रकार से, जिन्होंने CBT-1 और CBT-2 का पूरा कॉम्बो खरीद लिया है। देखो अगर आप लोग ये वाला कॉम्बो खरीदते हैं, जैसे बहुत सारे बच्चे लिए हैं, मैं एक बार फिर से बता दूं, अगर आप CBT-1 और CBT-2 का कॉम्बो लेते हैं, ये वाला कॉम्बो, फिर इसके बाद आपको कुछ भी लेने की जरूरत नहीं है। मतलब आप एक साल तक ना हमारे घर पे फ्री का खाना खाइए, सब कुछ सही है, मतलब आप दामाद जैसी फीलिंग आएगी आपको एक साल तक, ठीक है। तो आप ये विश्वास मानिए, कॉम्बो ज्यादा आसान है, ज्यादा सस्ता है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ आठ सौ चौसठ रुपए में ही आपको सब कुछ दे देता है। मैथ भी दे दे रहा, रीजनिंग भी दे दे रहा, जीके जीएस भी दे दे रहा, सीबीटी Science भी दे दे रहा, बेसिक साइंस भी दे दे रहा, ट्रेड भी दे दे रहा, ये ज्यादा सही है आपका, ठीक है। इसको भी लेने के लिए आप एप्लीकेशन पे जाना और बस कूपन कोड आपको वही लगाना है, कोड वही लगाना है हर बार डिस्काउंट पाने के लिए, योडी टेन, योडी टेन ही लगाइए, इसके अलावा और कुछ नहीं लगाइए। सबसे ज्यादा डिस्काउंट आपको योडी टेन में ही मिलेगा। हाँ सतीत पढ़ो, मैंने वही तो बोला, आप अगर आठ सौ चौसठ में देते हैं तो एएलपी की तैयारी का सिंगल ऐसा पॉइंट नहीं होता जिसके लिए हम अगले ए, जब तक परीक्षाएं हो जाएगी आपसे कुछ चार्ज कर सके। जैसे कि अभी मैं ट्रेड पढ़ाऊंगा, कोई पैसा नहीं देना, बेसिक साइंस चल रहा है कोई पैसा नहीं देना, साइंस चल रहा है कोई पैसा नहीं देना, इसके अलावा मैथ, रीजनिंग, जीके जीएस कुछ में किसी में कुछ पैसा नहीं, सिर्फ आठ सौ चौसठ रुपए में ही आप एएलपी की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. सब लोग कमेंट करके जरूर बताना कि क्लास कैसी लगी, है ना, और ये जरूर सब लोग कमेंट कर देना कि यानी क्लास से आपको कितना बेनिफिट हुआ। मैं फिर से कह दूं, ये जो तीस दिन तक मैं सीरीज चलाने वाला हूं, इस सीरीज के बाहर आपके एग्जाम का सिंगल क्वेश्चन नहीं होगा। और खास तौर से इसे केवल रेलवे वाले बच्चे देखे, एसएससी वाले बच्चे ना देखे। इसलिए ना देखे क्योंकि एसएससी में साइंस का स्टैंडर्ड बहुत लो होता है। यूट्यूब पे बहुत सारे लोग एसएससी लेवल की साइंस पढ़ा रहे हैं, आप वहां से पढ़िए, लेकिन मैं यहां पर केवल और केवल रेलवे वाले बच्चों के लिए पढ़ा रहा हूं। अब आप मुझे खुद बताइए, ये वाला सवाल एसएससी में कभी आज तक आएगा क्या? नहीं आएगा। तो एसएससी वाले बच्चे मत देखना, सिर्फ रेलवे वाले बच्चे देखना, मैं पहले बता दूं, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.